मेरी एक बात सुनना भैया, आज कौन सा दिवस है? सर वो 22 मार्च है, बिहार दिवस है। तो क्यों ना अब अपने बिहार दिवस के उपलक्ष्य में इस पूरे क्वेश्चन को भोजपुरी में पढ़ा दिया जाए, जो हमारे बिहार की लोकल लैंग्वेज है। तो आइए इस क्वेश्चन को कर देते हैं भोजपुरी में। अगर इसको भोजपुरी में पढ़ा जाए तो कैसे पढ़ेंगे? अब मुझे जितनी आती है मैं उतना ही पढ़ पाऊंगा। तो बिहार दिवस की हार्दिक बधाइयां आप सभी को, और उसके उपलक्ष्य में हम लोग इसको भोजपुरी में पढ़ेंगे, भारत की एक भाषा में पढ़ेंगे और उसी में आंसर देंगे, ठीक है। तो तनी बतावा जाता निम्न में से कौने स्थान पर अंतर्राष्ट्रीय एसएमई सम्मेलन का आयोजन किया जाला? बतावा बताओ बतावा, सब लोग मिलके बतावा कि कौने स्थान पर अंतर्राष्ट्रीय एसएमई सम्मेलन का आयोजन किया जाला? मुंबई में होला या कोलकाता में, या रउआ लोग बताएं कि नई दिल्ली में या फिर जयपुर में? रउआ लोग के पता बा? नहीं खे ना, यही यही तू लोग का प्रॉब्लम बा, ठीक से पढ़बा नहीं, फिर कबा गुरुजी हमारा नंबर नहीं आवत, कहाँ से सिलेक्शन हुई? देखा एकर जोन राइट आंसर बनी, रउआ लोग ध्यान से सुनी, एकर राइट आंसर बनी नई दिल्ली, ठीक है। का बनी आंसर? नई दिल्ली। देख ला नई दिल्ली मनावल जाता, हम झूठ का तरीका नहीं। और एना पारी जोन मनावल जाता वो है थर्ड एनुअल एसएमई कन्वेंशन, ठीक है ना, थर्ड एनुअल एसएमई कन्वेंशन। अब एक बारे में और सुना, ई मनावल गया उन्नीस से लेके इक्कीस मार्च तक, मतलब तू लोग के जानकारी खातिर बताई कि आज तक खत्म हो गया, आज तक बाईस मार्च है, ठीक है ना। तो उन्नीस से इक्कीस मार्च तक अंतर्राष्ट्रीय एसएमई सम्मेलन मनावल गया है और ई एना पारी का तीसरा साल लगातार मनावल जाता, ठीक है, तीसरा साल ई लगातार मनावल जाता। और अंतरराष्ट्रीय एसएमई सम्मेलन अगर पूछ दे तो एना पारी दो चीज बड़ा इंपॉर्टेंट होला कि मध्य प्रदेश एकर पार्टनर राज्य है और उत्तर प्रदेश एकर सहयोगी मतलब हेल्पिंग राज्य है। ई दो बात जरूर याद रखिया जाए, ठीक है ना, क्लियर। तो बस आज के लिए इतना ही। <laughs> और ये था आपका बिहार दिवस को समर्पित मेरी तरफ से एक कोशिश कि भाई आज 22 मार्च है और हमारे बिहार के जितने भी दोस्त हैं उन सभी को हाथ जोड़ करके प्रणाम कि भैया आप लोगों ने वो हैं, आप बिहार के लोग वो हैं जो अठारह की क्रांति में अंग्रेजों से भी पीछे नहीं हटे। आप वो हैं जो साल भर में एक बार कोसी नदी सात एंगल से बाढ़ लाती है, फिर भी आप प्रोडक्शन के मैटर में भारत में दूसरे या तीसरे नंबर पे आते हैं। आप वो हैं जो पुराने समय में अगर भारत में तीन हजार साल मान लिया जाए कि किसी ने भारत पे राज किया तो उनमें से करीब करीब अढ़ाई हजार प्लस साल बिहार ने राज किया है भारत पे। आप वो हैं जहां से महात्मा बुद्ध हैं, आप वो हैं जहां से डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद हैं, आप वो हैं जिसने अशोक जैसे महान शासक को भी मगध पे शासन का अवसर दिया तो सिकंदर को भी वहां जाने से पहले तीन बार सोचने पे मजबूर किया। तो you are the best one, ठीक है ना, आप अच्छे हैं। और लेकिन मैं बिहार से नहीं हूं, या मेरा दुर्भाग्य है, मैं तो मतलब अब दुर्भाग्य क्या कहूं, भारत से हूं तो ये मेरा सौभाग्य है, बिहार भारत का एक भाग है। मैं तो उत्तर प्रदेश से हूं और I feel proud कि मैं उत्तर प्रदेश से हूं। बिहार का देखते हैं, भगवान अगर किसी जन्म में बिहार का बनाए तो वो भी मेरे लिए स्वीकार्य है और बहुत अच्छे से स्वीकार्य है। इतने महान महान लोग हुए हैं यार वहां पे, ठीक है ना। तो ये सारी चीजें तो आज के करेंट अफेयर में इतना ही रखते हैं। आप लोगों से।